आज है 17 सितंबर और हम शुरू करते हैं आज के Current Affairs. पहला है केदारनाथ टेंपल के बारे में। ये गढ़वाल हिमालय में है और मंदाकिनी नदी के किनारे है, ठीक है, उत्तराखंड में। और ये जो छोटा चारधाम पिलग्रिमेज है उसका हिस्सा है नॉर्दर्न हिमालय में, और जो पांच केदार पिलग्रिमेज साइट बन रही है उसमें से एक है, ठीक है। उसके बाद बनारस, बनारस को शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का पहला टूरिज्म एंड कल्चर कैपिटल घोषित किया गया है 2022-23 के लिए, ठीक है। अभी इसकी मीटिंग मतलब जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है इसकी मीटिंग चल रही थी समरकंद उज़्बेकिस्तान, ठीक है। ये जो टूरिज्म एंड कल्चरल कैपिटल है ये एक इनिशिएटिव है कि जो मेंबर कंट्रीज़ हैं वो वहाँ पे इवेंट होस्ट करेंगी बनारस में, ताकि और बाकी जो मेंबर कंट्रीज़ हैं एस की वो वहाँ पार्टिसिपेट कर सकें और वहाँ के बारे में जान सकें। उसके बाद है इंस्पायर। इंस्पायर का मतलब है innovation in science pursuit for inspired research, ठीक है। ये एक प्रोग्राम था department of science and technology का। इसके अंदर में अभी अवार्ड्स अनाउंस हुए हैं जिनको मानक अवार्ड्स कहा गया। इंस्पायर अवार्ड्स मानक, मानक का मतलब है mineral minds augmenting national aspiration and knowledge, ठीक है। तो ये स्कीम जो थी ये क्रिटिकल ह्यूमन रिसोर्स पूल को मतलब बढ़ाने के लिए और जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी जिसको स्टेम कहा जाता है, ठीक है, स्टेम फील्ड में रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए ये स्कीम चलाई गई है। उसके बाद डोर्नियर ए एन थर्टी टू, ये एक विमान है। इसमें जो है जो टेन परसेंट ब्लेंडेड बायोफ्यूल होगा एविएशन टर्बाइन फ्यूल के साथ उसको ब्लेंड करके, मतलब इसका अभी ट्रायल लिया जा रहा है, ठीक है। पहली बार ये उड़ा था दो हज़ार अठारह में, ठीक है। अब फिर से इसको ट्राई किया जा रहा है कि इसको सस्टेन किया जा सके, क्योंकि जो मतलब एविएशन इंडस्ट्री है सबसे ज़्यादा वो भी मतलब पॉल्यूशन करती है, सबसे ज़्यादा जो पॉल्यूट पॉल्यूट करते हैं इंडस्ट्रीज उसमें से एक है, ठीक है, एविएशन इंडस्ट्री, और ग्रीन हाउस गैसेस में मेन कंट्रीब्यूटर है एक तरह का। फिर है international treaty on plant genetic resource for food and agriculture. ये ट्रीटी 2001 में साइन की गई थी रोम में, तब थर्टी फर्स्ट सेशन था फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है। और ये ट्रीटी 2004 में फोर्स में आई थी। और उसके बाद ये नाइन्थ सेशन अभी इसकी मीटिंग होने जा रही थी इसी ट्रीटी की। इसमें कई चीज़ों पर डेलिब्रेशन होगा। डेलिब्रेशन मतलब एक तरह का संवाद कह सकते हैं, ठीक है। और उसमें जैसे germ plasm, biodiversity, food and agriculture के बारे में, फार्मर और ब्रीडर के राइट के बारे में भी, ठीक है। इसमें करीब दो सौ बासठ कंट्रीज़ जो है पार्टिसिपेट करेंगी। फिर है चीतों के बारे में, आजकल बहुत न्यूज़ में है। जो हमारा कूनो नेशनल पार्क है वहाँ पे ट्रांसलोकेट किए गए हैं, नामीबिया से लाए गए हैं, ठीक है। और अभी साउथ अफ्रीका से भी आएंगे। और इंडिया में पहले चीते पाए जाते थे, लेकिन 1952 में 1952 आज में तक ख़त्म हो गए थे, तब इंडियन गवर्नमेंट ने डिक्लेयर कर दिया कि हमारे यहाँ कोई चीते नहीं बचे मतलब एक्सटिंक्ट हो गए हैं हमारे यहाँ से, ठीक है। और 1940 से करीब चौदह देशों में चीते जो हैं, एशियाटिक चीते खासकर, वो एक्सटिंक्ट हुए हैं। Jordan, Iraq, Israel, Morocco, Syria, Oman, Tunisia, South Saudi Arabia Djibouti, Ghana, Nigeria, Kazakhstan, Pakistan, Afghanistan, ठीक है। यहाँ सबसे चीते एक्सटिंक्ट हो गए। पहले यहाँ चीते पाए जाते थे इंडिया में भी, ऊपर से नीचे तक, अब कश्मीर से कन्याकुमारी तक और इधर आसाम से लेकर गुजरात तक चीते मिलते थे, ठीक है। और चीता जो है, चीता जो वर्ड है वो संस्कृत वर्ड से आया है, जिसका मतलब है चित्रक, ठीक है। चित्रक का मतलब होता है स्पॉटेड वन, ठीक है। और अब इसमें इनके जो मेन मेन क्या है, मेन इनके स्टेटस हैं, जितने भी आई सी एन स्टेटस हैं चीते, जैगुआर, लायन और लेपर्ड वगैरह के, ठीक है, उसको देख लेते हैं। पहला इसमें प्यूमा का है। प्यूमा का जो स्टेटस है वो लीस्ट कंसर्न है। प्यूमा नॉर्मली अमेरिका में पाया जाता है, अपने इधर नहीं पाया जाता, ठीक है। उसके बाद चीता जो है वल्नरेबल है। एशियाटिक चीता जो है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। ये अफ्रीकन चीते जो हैं वो वल्नरेबल हैं, इस पर आप इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। फिर है और टाइगर जो है, तो टाइगर हमारे यहाँ इंडेंजर्ड है, ठीक है। लॉयन वल्नरेबल है और जैगुआर नियर थ्रेटेंड है, लेपर्ड वल्नरेबल है, स्नो लेपर्ड वल्नरेबल है, ठीक है। फिर है the Indo Sri Lanka free trade agreement, ये फोर्स में आया था 2000 में, ठीक है। उसके बाद से इसको अपडेट करने की कई कोशिश हुई पर आ, मतलब सक्सेसफुल नहीं हो पाया। जैसे कंप्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट 2018 में नेगोशिएट किया गया था पर ये फाइनलाइज नहीं हो पाया था। उसके बाद economic and technical cooperation agreement ये भी नेगोशिएट किया गया था 2019 में, पर ये भी सक्सेसफुल नहीं हो पाया था, ठीक है। उसके बाद समन समरकंद समरकंद ने अभी बाईसवां जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का समिट था उसको होस्ट किया, ठीक है। समरकंद जो है वो उज़्बेकिस्तान में है, लेकिन उज़्बेकिस्तान की जो कैपिटल है वो ताशकंद है, ठीक है। ताशकंद हम लोग जानते हैं लाल बहादुर शास्त्री जी की डेथ हुई थी वहाँ पे, ठीक है, उसके कारण। और जो समरकंद है ये वहाँ पे ज़ारफशान रिवर वैली है, वहाँ पे लोकेटेड है। समरकंद का मतलब होता है कोई पत्थर का किला या फोर्ट टाउन, ठीक है। और जो समरकंद है उसकी जो लैंग्वेज है वो उज़्बेक है, उज़्बेकिस्तान की जो लैंग्वेज है वो रशियन है, ठीक है, ऑफिशियल। फिर है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का पहला जो समिट हुआ था वो शंघाई 2001 में हुआ था। इसका जो चार्टर था वो इसके अगले समिट में जो कि सेंट पीटर्सबर्ग 2002 में हुआ था, ठीक है, वहाँ पे लिया गया था। एक्चुअली ये जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है ये पहले एक इनके यहाँ ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, उसको उसका जो उद्देश्य था इनके बीच में जो मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट है बॉर्डर्स को लेके उसको कम करना था, ठीक है, उसको रिड्यूस करना था। बाद में यही चल के शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन बना, जब वो सेंट्रल एशियन कंट्रीज और रशिया और चाइना ये सब मिले तो वो Shanghai cooperation Shanghai cooperation organisation बना, ठीक है। इसमें शुरू में पाँच मेंबर थे, बाद में दो और जुड़े। फिर इंडिया और पाकिस्तान को 2017 में इन लोगों ने इंडक्ट किया, ठीक है। अभी एक और मेंबर जुड़ा, ईरान, ठीक है। ईरान इनका लेटेस्ट मेंबर है। अब टोटल नाइन मेंबर है। China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India, Pakistan, Iran, ठीक है। और इसमें पहले जो ऑब्जर्वर मेंबर थे Afghanistan, Belarus, Iran, Mongolia. Iran जो है अब मेंबर बन गया है। बेलारूस भी मेंबर बनेगा, मतलब अभी प्रोसीडिंग उसके लिए शुरू हुई है इनके यहाँ, ठीक है। तो अब और इन लोगों ने सऊदी अरेबिया, इजिप्ट और कतर को एज अ ऑब्जर्वर इंक्लूड किया है। तो अब इनके पास छः ऑब्जर्वर स्टेट हैं, Afghanistan, Belarus, Mongolia, Saudi Arabia, Egypt और कतर, ठीक है। और इंडिया जो है 2023 में एससीओ समिट होस्ट करेगा और इंडिया जो है जी ट्वेंटी की समिट भी होस्ट करेगा, ठीक है। फिर है India Iran relationship. India Iran के जो रिलेशन है वो डिप्लोमेटिक रिलेशन वो आ, मार्च 1950 में शुरू हुए थे, लेकिन उस समय जैसे कोल्ड वार शुरू हो गया था तो हमारे जो आ, हमारे जो वो थे इंटरेस्ट थे वो डिफरेंट थे। हम नॉन पार्टीसन थे एक तरह से और नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की तरफ जुड़े हुए थे, पर हमारा जो थोड़ा झुकाव था वो यूएसएसआर की तरफ था। ईरान जो है वो आ, मतलब वेस्टर्न ब्लॉक का पार्ट था एक तरह से, और इसको उस समय यूएस बहुत सपोर्ट करता था। शुरू में जब तक उनके यहाँ इस्लामिक रेवोल्यूशन नहीं आया था, यूएसए ने इनको बहुत सपोर्ट किया था। इवन उस टाइम वो उनका न्यूक्लियर न्यूक्लियर जो पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्रोग्राम है, उसको सपोर्ट भी कर रहा था और बना भी रहा था, उनको हेल्प दे रहा था, ठीक है। लेकिन जब इस्लामिक रिवोल्यूशन आ गया तो उसने कैंसिल कर दिया सब कुछ। इवन ईरान ने खुद बंद कर दिया। लेकिन फिर उसके बाद कुछ ऐसी चीज़ें हुई कि ईरान को लगा नहीं नहीं हमें बंद नहीं, हमें फिर से इसको शुरू करना चाहिए, और फिर यूएस इनके खिलाफ हो गया, इसराइल इनके खिलाफ हो गया, ठीक है। और उसी में उसके बाद था कि जब जब कभी भी ऐसी बात आती थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट होता था तो ईरान जो है वो पाकिस्तान का सपोर्ट करता था, इंडिया का सपोर्ट नहीं करता था। इंडिया का जो क्लोज रिलेशन थे वो इराक से थे, जो सद्दाम हुसैन था उसको इंडिया का फ्रेंड माना जाता था, ठीक है। हालांकि सद्दाम के साथ जो भी हुआ इंडिया ने कोई सपोर्ट नहीं किया उसका, ठीक है। उसके बाद आ, लेकिन जब अफ़गानिस्तान में तालिबान के खिलाफ लड़ाई थी तो उसको इंडिया इंडिया और ईरान दोनों ने सपोर्ट किया था। वहाँ एक नॉर्दर्न अलायंस की लड़ाई थी, ठीक है। और उसके अलावा इंडिया ने भी जो ईरान का न्यूक्लियर पावर प्रोग्राम था उसको बहुत क्रिटिसाइज़ किया था, अपोज किया था, ठीक है। अगर ट्रेड रिलेशन की बात करें तो वो पहले काफ़ी अच्छे थे। इंडिया वहाँ से बहुत ज़्यादा ऑयल इंपोर्ट करता था। मतलब अगर देखा जाए तो ईरान का जो सेकंड हाईएस्ट एक्सपोर्ट जाता था वो इंडिया को जाता था, ठीक है। और लेकिन 2019 19 के पहले जब ट्रंप ने सैंक्शन लगाया, मतलब यूएस ने सैंक्शन लगाया ईरान के ऊपर, उसके बाद से इंडिया ने ट्रेड करना बंद कर दिया, मतलब वहाँ से ऑयल लेना बंद कर दिया। हमारे वहाँ कुछ प्रोजेक्ट चल रहे हैं जैसे चाबहार चाबहार पोर्ट को लेके, ठीक है। चाबहार पोर्ट के थ्रू इंडिया जो है सेंट्रल एशिया को कनेक्ट करना चाहता है, ठीक है। चाबहार से होते हुए अफगानिस्तान, फिर अफगानिस्तान से होकर सेंट्रल एशिया, ठीक है।
फिर एक आर्टिकल है डिक्लाइनिंग फर्टिलिटी पर। ये इसमें कॉज कॉन्सिक्वेंस सब चीज़ के बारे में बात की गई है। इसमें बताया कि जो ग्लोबल पॉपुलेशन है वो 8.5 बिलियन होने की संभावना है 2030 तक, ठीक है। लेकिन जो एवरेज ग्लोबल फर्टिलिटी है वो डिक्लाइन हो रही है पिछले 70 सालों में, ये इसका डिक्लाइन देखने को मिला है, ठीक है। जो ग्लोबल फर्टिलिटी थी 1950 में वो पाँच चिल्ड्रन पर वुमेन थी, अब जो है वो 2020 में घट के 2.4 चिल्ड्रन हो गई है, ठीक है। और जो ये रिपोर्ट थी ये वर्ल्ड वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट 2022 यूएन जो यूएन की पॉपुलेशन एस्टिमेट होता है उसकी रिपोर्ट थी, उसने प्रोजेक्ट किया था। और ये जो ये एक सोशल फिनोमेना है, ठीक है, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन का। इसमें पुअर कंट्रीज़ जो हैं वो उनका जो ट्रांजिशन होता है वो बहुत तेज़ होता है और जो रिचर कंट्रीज़ होती हैं उनका स्लो होता है। इन्होंने एग्जांपल दिया ब्रिटेन का, ब्रिटेन को 130 साल लगे अपने जो ये फर्टिलिटी रेट था उसको कम करने में। मतलब 1800 में उनका जो 1800 ईयर जो 1800 साल था उसमें उनका जो फर्टिलिटी रेट था वो पाँच था और उसको घटने में 130 साल लगे, मतलब 1930 में जाके वो दो पहुँचे हैं। और साउथ अफ्रीका को यही चीज़ करने में सिर्फ 20 साल लगे, 1965 से लेके 1985 में उनका पाँच से घट के दो हो गया, ठीक है। इन्होंने इसका एग्जाम्पल दिया। और उसके बताया कि उसके बाद इन्होंने कई सारे एग्जाम्पल दिए। इन्होंने बताया कि जो सब सहारन कंट्रीज़ हैं वहाँ से जो है जो, जो अपनी पॉपुलेशन ग्रोथ आएगी, ग्लोबल की पॉपुलेशन ग्रोथ, वो 50% जो है इन कंट्रीज से आएगी, ठीक है, 2050 और इक्कीस सौ के बीच में, क्योंकि बाकी जगह की जो ये ग्रोथ रेट है वो घट रही है, ठीक है। और जो भी ज़्यादातर हमारी जो एडवांस इकोनॉमीज़ हैं उनकी जो फर्टिलिटी रेट है वो ऑलरेडी घट चुकी है, वो रिप्लेसमेंट उससे रिप्लेसमेंट रेट से घट चुकी है। रिप्लेसमेंट रेट होता है 2.1, ठीक है, वो 2 पॉइंट से नीचे, 2.1 से नीचे है, किसी का 1.6, किसी का लगभग लगभग ज़ीरो के आसपास जा रहा है, ठीक है। तो इसमें समस्या क्या होगी, इसमें समस्या ये होगी कि जो जो अभी जनरेशन उनकी चल रही है वो आगे वाली आने वाली जनरेशन पे एक तरह से बर्डन होंगी, ठीक है, क्योंकि तब पॉपुलेशन कम होगी, उनको ज़्यादा एफर्ट करना पड़ेगा जो डिपेंडेंट पॉपुलेशन है उसको सस्टेन करने में, ठीक है। जो जैसे हमारे यहाँ जो पॉपुलेशन माना जाता है सिक्सटी प्लस जो पॉपुलेशन होता है उसको डिपेंडेंट मानते हैं, ठीक है। जब अगर सिक्सटी प्लस पॉपुलेशन की जन वो जो सिक्सटी प्लस पॉपुलेशन का नंबर ज़्यादा है जो वर्किंग है, तो ऑब्वियस सी बात है कि उन पे बर्डन पड़ेगा जो वर्किंग है, ठीक है। इंडिया की बात करें तो इंडिया का जो अभी लेटेस्ट डाटा था उसमें बताया गया कि हमारे जो ये हमारा जो फर्टिलिटी रेट है वो 2.0 था 2020 में। ये एनएचएफ मतलब जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फाइव था उसका डाटा है। इसमें बताया गया कि जब इंडिपेंडेंट हम जब आज़ाद हुए थे तो हमारी जो फर्टिलिटी रेट थी वो छः थी, सिक्स पर वुमेन, और ये बाद में 25 साल में घट के पाँच हुई। उसके बाद ये घट के 1990 में चार हो गई थी। केरला ऐसा पहला स्टेट बना था जिसकी रिप्लेसमेंट लेवल से कम हुई थी उसी नाइन्टीज़ के टाइम में ही। और 2021 में केवल पाँच ऐसे स्टेट्स हैं जिनकी रिप्लेसमेंट लेवल से ज़्यादा है। कौन कौन से? बिहार, मेघालय, यूपी, झारखंड, मणिपुर, ठीक है। बाकी की जो रिप्लेसमेंट लेवल से कम है जो ये ग्रोथ रेट है या फर्टिलिटी रेट है, ठीक है। और इसके कई सारे कारण हैं, जैसे कॉन्ट्रासेप्शन का मान लीजिए, स्कूलिंग स्कूलिंग बढ़ी है, स्कूलिंग अच्छी हुई है, हेल्थ हेल्थ केयर अच्छा हुआ है, ठीक है। और जो महिलाओं की शादी हो रही है उनकी एज बढ़ी है, मतलब ये जो मैरिजेबल एज है ये भी बढ़ी है। अभी रिसेंटली हमने देखा कि इसको बढ़ा के भी 21 कर दिया गया, ठीक है। सोशली भी एक्सेप्टेड हो गया है कि महिलाओं की मतलब लड़कियों की शादी थोड़ा देर से करनी चाहिए, मतलब 18-20 के ऊपर, ठीक है। फिर इसकी कई सारे इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस भी हैं अगर देखा जाए डेमोग्राफिक डेमोग्राफिक ट्रांजिशन के। पॉजिटिव इफेक्ट में कई सारी चीज़ें, जैसे जब लोअर फर्टिलिटी रहेगी तो इनकम इंक्रीज़ करेगा, इनकम उनकी इंक्रीज़ करेगी। क्यों? क्योंकि तब लोग काम करने वाले कम होंगे और जिनको सैलरी देनी है वो ज़्यादा दे पाएंगे, ठीक है। ये एक कह सकते हैं ये पॉजिटिव इफेक्ट ये लोग देख रहे हैं इसमें। उसके बाद बताया गया कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट बढ़ेगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। और जब लोअर फर्टिलिटी रेट होगी तो वुमेन को जो है वो आ, आ, मतलब वुमेन एजुकेट होंगी और वुमेन को क्या कहते हैं ज़्यादा टाइम मिल पाएगा अपने लिए, ठीक है। मतलब अगर वुमेन उसी में इंगेज रहेंगी रिप्रोडक्शन में तो वो फिर उनको और टाइम नहीं मिल पाता। इवन जॉब से भी उनको आ, क्या कहते हैं छुट्टी लेनी पड़ती है, कई बार जॉब छोड़नी पड़ती है, ठीक है। जब आ, कम रिप्लेसमेंट लेवल मतलब आ, जब कम फर्टिलिटी लेवल रहेगा तो वो अपने वो जॉब कंटिन्यू कर पाएंगी, ठीक है। ये अब इसमें ऐसा लॉजिक दिया गया, पता नहीं क्यों, हो भी सकता है, मतलब है ऑब्वियस चीज़ है। उसके बाद हमारे यहाँ अगर अच्छी infrastructure development, health care, education और ये सब रहेगा तो फर्टिलिटी ड्रॉप करेगी और इनकम राइज करेगी, जो हमने देखा, ठीक है। और जो ये आ, मतलब जो ये लोअर फर्टिलिटी है, इससे क्या होगा कि जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है वो शुरू में बढ़ेगी, ठीक है, शुरू में बढ़ेगी, पर ये एक टाइम बाद रिवर्स होगा, एक टाइम बाद ये अपोजिट होगा। शुरू में जो वर्किंग पॉपुलेशन है वो बढ़ेगी, बाद में क्या होगा, वर्किंग पॉपुलेशन घटेगी, जो नेक्स्ट जनरेशन होगी, ठीक है, उसमें दिक्कत आएगी। ये चीज़, ये दिक्कत जापान में आई है, ठीक है। जापान में क्या हुआ है कि वहाँ पे वहाँ पे जो है मतलब जो फर्टिलिटी रेट है वो मतलब रिप्लेसमेंट लेवल से काफ़ी नीचे है, ठीक है। तो अब वहाँ जो ओल्ड एज पॉपुलेशन है वो ज़्यादा है और जो वर्किंग पॉपुलेशन है वो कम है, ठीक है। तो उनके लिए अलग समस्या है ये।
फिर इसमें बताया गया कि अब जब पॉपुलेशन, जब जो ओल्ड एज पॉपुलेशन बढ़ेगी तो जो सोशल कॉस्ट होगी, ठीक है, उनको सस्टेन करने की, सोशल सिक्योरिटी की वो बढ़ेगी। जापान में भी ऐसे, साउथ कोरिया में भी ऐसे केसेस देखने को आ रहे हैं कि वहाँ भी जो रिप्लेसमेंट लेवल से नीचे उनकी जो फर्टिलिटी रेट है, पर वो इसको सस्टेन कर ले रहे हैं अभी से, ठीक है। इसमें कई सारे और चीज़ें बताई गई हैं। जब मतलब रिप्लेसमेंट लेवल के नीचे जब जाती है वो ग्रोथ रेट, ये फर्टिलिटी रेट, तो उसके कई सारे निगेटिव इफेक्ट होते हैं जिसको अलग-अलग मेजर से जो है वो नलीफाई किया सकता है या बैलेंस किया जा सकता है, ठीक है। पर इसमें जैसे इन्होंने पॉजिटिव जो बताया है वो बताया कि जैसे एजुकेशन और इंडिपेंडेंस अमंग वुमेन बढ़ेगा, ठीक है, वुमेन ज़्यादा एजुकेट होंगी और हमारा लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन बढ़ेगा, तो जो, जो मैन पावर या कह सकते हैं जो लेबर फोर्स की कमी हो रही थी पॉपुलेशन कम होने की वजह से, वो यहाँ से बैलेंस हो जाएगा कि ज़्यादा वुमेन जो है इस वर्क फोर्स में इंटर होंगी, ठीक है। माइग्रेंट्स, माइग्रेंट्स से जैसे कई देशों का हमने देखा है कि वो माइग्रेंट्स को आने देते हैं, खासकर स्किल माइग्रेंट्स जो हैं, ठीक है, ताकि वो उनकी जो वहाँ की जो प्रॉब्लम्स हैं पॉपुलेशन को लेके, जैसे जापान में अभी इसका इशू चल रहा था, ठीक है, तो वो उसमें हेल्प कर पाए उनको। फिर बताया गया कि जो टेक्निकल डेवलपमेंट है एआई के फील्ड में, खासकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फील्ड में, वो इसको एनहेंस कर सकते हैं, वो जो कमी है पॉपुलेशन की उसको पूरी कर सकते हैं, प्रोडक्टिविटी को बढ़ाए रख रख, रख सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये भी एक, एक बताया गया कि जो मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो सोच नहीं सकता, नए क्रिएटिव आइडिया सिर्फ ह्यूमन ला सकता है, मशीन नहीं ला सकती, ठीक है। मशीन वो कर सकती है जो उसको बताया गया है। अभी ऐसा मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इतना डेवलप नहीं हो पाया कि वो अपने हिसाब से सोच सके, या हो सकता है अगर वो सोचे तो गलत भी सोच सकता है। फिर बताया गया कि जब पॉपुलेशन बढ़ेगी, मान लीजिए कि बताया गया कि इक्कीस सौ मतलब साल इक्कीस सौ होने तक जो चालीस परसेंट पॉपुलेशन होगी वो फिफ्टी प्लस होगी, मतलब फिफ्टी प्लस ईयर ओल्ड से ज़्यादा होगी चालीस परसेंट पॉपुलेशन, ठीक है। तो इसके कई सारे इफेक्ट हैं। एक बताया गया कि पॉजिटिव इफेक्ट ये होगा कि जो इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन के कारण वेजेस जो हैं हायर होंगी। क्यों बढ़ेंगी? क्योंकि जो लेबर फोर्स होगा वो कम होगा। क्यों? जब कम लोग होंगे तो उनको ज़्यादा वेजेस दे पाएंगे, ठीक है। और जो नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट होगा और उसके इन्फ्लेशन के बीच में ट्रेड ऑफ होगा वो बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। हो सकता है इक्वालिटी आए न, मतलब वेजेस में, ठीक है। फिर इन्होंने बताया कि जो गवर्नमेंट का डेप्ट होगा वो भी कम होगा। क्यों कम होगा? क्योंकि लोगों की जो लोगों की और जो कॉरपोरेट्स की सेविंग है वो कम होगी, ठीक है। क्योंकि ज़्यादातर जो है मतलब डिपेंडेंसी लोगों की बढ़ेगी तो जो सेविंग होगी वो घटेगी और इससे इन्फ्लेशन घटेगा। अब ये अकाउंटिंग और उसका इकोनॉमिक्स का लॉजिक है, ठीक है। फिर उसके बाद इन्होंने बताया कि जो ग्लोबल रिजल्ट होगा डेमोग्राफिक प्रोसेस का, फिर इन्होंने बताया कि जो इसको सस्टेन करने वाली बात होगी उसके लिए हेल्थ मतलब हेल्थ केयर और बेटर न्यूट्रिशन, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, ये सब बढ़ानी पड़ेगी जो प्रोडक्टिविटी है उसको सस्टेन करने के लिए। मार्केट में रिफॉर्म्स लाने पड़ेंगे, लेबर खासकर जो लेबर लॉज हैं उनको लिबरलाइज करना पड़ेगा, थोड़ा लिबरल लॉज रहेंगे ताकि वुमेन अपने चॉइसेस से आ पाएँ और जा पाएँ, ठीक है। जब वुमेन क्या कहते हैं वर्किंग वुमेन है, जब उनको चिल्ड्रन चिल्ड्रन की नीड हो वो उसको नौकरी छोड़ पाएँ और फिर जो छोड़ जिन्होंने नौकरी छोड़ी है वो बाद में उसमें एंटर हो पाएँ, ठीक है। ऐसे लॉज लाने पड़ेंगे। कई कंट्रीज़ का इन्होंने इसमें एग्जांपल दिया कि उन्होंने अपने पॉलिसीज़ जो हैं वो चेंज की हैं इसको सस्टेन करने के लिए। जैसे जर्मनी का अभी एग्जांपल दिया गया है, जर्मनी ने क्या किया है, जो उनके यहाँ पेरेंटिंग लीव है और लेबर लॉज हैं उसको बढ़ाया है, ठीक है, मतलब लेबर लॉज को अच्छे अच्छा किया है और जो पेरेंटिंग लीव है उसको बढ़ाया है। डेनमार्क में उन्होंने जो स्टेट मतलब आईवीएफ होते हैं, इनवर्टो फर्टिलाइजेशन, उसको स्टेट फंडेड किया है, मतलब जो वुमेन चालीस के पहले की हैं उनके लिए ये सुविधा फ्री एक तरह से, ठीक है। हंगरी ने क्या किया है कि जो आईवीएफ की क्लिनिक्स हैं उसको ही नेशनलाइज कर लिया, ठीक है। पोलैंड ने क्या किया है, पोलैंड ने कहा है कि जो यहाँ जिनके यहाँ दो से ज़्यादा बच्चे होंगे उनको कैश ट्रांसफ़र मिलेगा, ठीक है। रशिया ने भी ऐसी स्कीम चलाई है वन टाइम कैश ट्रांसफ़र। और रशिया में एक और चीज़ है मदर हीरोइंस, मतलब जो महिलाएँ दस या दस से ज़्यादा बच्चे पैदा कर रही हैं, उनको पाल रही हैं, उनको मदर हीरोइंस का टाइटल दिया जाएगा और one time transfer money transfer दिया जाएगा और करीब करीब तेरह लाख कह सकते हैं तेरह लाख रुपए वहाँ के हिसाब से, ठीक है। तो इसमें यही बताया गया कि जो बिलो रिप्लेसमेंट लेवल फर्टिलिटी होगा उसका मतलब होगा कि हमारे यहाँ जो डिविडेंड विंडो है वो कम होगा, ठीक है। उसके लिए जो पॉपुलेशन है उसके उसके उसको मतलब फर्टिलिटी को चेक करना पड़ेगा। हमारे यहाँ जैसे अभी हमने देखना है कि पॉपुलेशन धीरे धीरे घट रही है, हमारे यहाँ भी पॉपुलेशन ग्रोथ चलेगी कुछ दशकों तक, ठीक है, मान लीजिए 2070 तक 80 तक, लेकिन फिर हम देखेंगे कि हमारे पॉपुलेशन में डिक्रीज़ हो रहा है, जो हमारी फ्यूचर पॉपुलेशन है वो डिक्रीज़ कर रही है, शार्पली डिक्रीज़ कर सकती है। उसको सस्टेन करने के लिए काफ़ी सारे जो इन्होंने मेजर सजेस्ट किए हैं, जैसे लिबरल लेबर रिफॉर्म और वुमेन को क्या कहते हैं लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन में मतलब साझेदारी करना, ठीक है, और हायर क्या कहते हैं न्यूट्रिशन वगैरह, हायर हेल्थ वगैरह, मतलब अच्छे हेल्थ स्टैंडर्ड देना, ठीक है। इस सब के इन सब के चलते ही जो है हम इसको बैलेंस कर पाएँगे जो फर्टिलिटी डिक्लाइन हो रही है और हमारा जो फ्यूचर का आउटपुट होगा, ठीक है। तो ये था आज का हमारा Current Affairs. सुनने के लिए धन्यवाद।